स्वागत है आप सबका आपके अपने channel Sai academy for all में। जैसे कि हमने यहाँ पे आज टैगलाइन लिखी है कि हमें इंसाफ चाहिए, और हमें ये भी पता है कि हमारे education minister जी आए थे ऑनलाइन लाइव बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर देने, जो बच्चों की लाइफ डिसाइड करने वाले क्वेश्चंस है। ऐसे क्वेश्चंस का उन्होंने कहा था कि मैं आंसर देने आऊँगा दस दिसंबर को, और बहुत सारे लाखों पेरेंट्स और लाखों बच्चे इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि हमें उनके द्वारा एक एक क्वेश्चन का जवाब मिलने वाला। और इसी उम्मीद से हम सब ने उनका लाइव स्ट्रीम देखा था और उन्होंने क्या आंसर दिया उन सब क्वेश्चंस का और क्या उसका मतलब निकल सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको सारी चीज़ें क्लियर करके जाऊँगा, क्या क्या उन्होंने क्वेश्चन पूछे गए थे उनसे और उन्होंने क्या क्या जवाब दिया है। इसलिए चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अगर वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो शेयर करना मत भूलिएगा आज, क्योंकि ये शेयर आपका बनना चाहिए। लोगों को पता लगना चाहिए कि क्या हुआ और क्या होना चाहिए था एक्चुअल में आज हमारे साथ, लेकिन वो सारी चीज़ें नहीं हुई है। और लास्ट तक वीडियो देखने के बाद जो आपके मन में कमेंट आए वो कमेंट कर दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में, लेकिन मर्यादा का ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या था बच्चों का, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला क्वेश्चन जो बहुत important, J E and NEET exam date क्या अनाउंस करने वाले थे? वो बिल्कुल करना चाहिए था, अब नहीं तो कब। जेई की बात अगर करूं मैं यहाँ पे कि जेई का एग्जाम जनवरी में होता है, उनसे जब पूछा गया कि सर जेई का एग्जाम कब होगा आप बताइए, तो उनका जवाब क्या था, हमने कोरोना काल के अंदर लाखों बच्चों का एग्जाम कराया, वर्ल्ड के अंदर एक नया रिकॉर्ड बनाया, ऐसे काल के अंदर हमने लाखों बच्चों की परीक्षा कराई। भाई कराई थी, अब करानी है में फर्क है। अब आप बात करने आए हो पेरेंट्स और बच्चों को, आप कब से बोल रहे हो टैग करो, इस पे हैशटैग चलाओ, इस पे आपने सुझाव दो, मैं आपको आंसर दूंगा। ये तो वही बात कर रहे थे, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। आज़ादी तो हमें मिल गई, लेकिन आंसर आप तब भी नहीं देके गए हमें कि भैया जेई का पेपर होगा कब। अरे सर जी चाहते क्या हो, बस इतना समझा गए कि हमने लाखों लोगों की परीक्षा करा दी, लेकिन आगे का क्या होगा बस ये कह गए अगर सिचुएशन खराब हुई तो, मतलब पीछे वाली जैसी सिचुएशन हुई तो पोस्टपोन हो सकते हैं, लेकिन सही रही तो क्या होगा, क्या टाइम पे होंगे, क्या दस पंद्रह दिन पोस्टपोन होंगे, क्या होगा, कोई आंसर नहीं मिला। चलिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था भाई बच्चों का। फिर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई कि C B S E exam date March April May, कब होंगे? सीबीएसई अधिकारी आके अपना जब मर्जी आता है मन करते हैं, किसी भी अखबार में किसी भी न्यूज़पेपर के साथ बात करते हैं, कुछ भी बोल जाते हैं जी प्रैक्टिकल के एग्जाम ऐसे होंगे, प्रैक्टिकल के एग्जाम ऑफलाइन होंगे। आपने ही बोल दिया सर कि ऑफलाइन होंगे, कब होंगे ये कोई नहीं बताता। चलो आज तो आपने बोल भी दिया सत्रह स्टेट्स में स्कूल ओपन हुए थे हुए थे फिर बंद भी हो गए बहुत सारे में। अब स्कूल खुलने चाहिए, कब खुलने चाहिए ये भी नहीं बता के गए। प्रैक्टिकल एग्जाम ऑफलाइन होने चाहिए, स्कूल खुले नहीं, ऑफलाइन होने चाहिए। सर कुछ तो कहना क्या चाहते थे आज आप? एक घंटा हमें अपनी ज़िंदगी का वापस चाहिए, सच्ची बता रहा हूँ। आज सब मतलब इतनी उम्मीद थी सब बच्चों को, और अब तो ऐसा लगता है कि सर उसके जो डाटा के बच्चों के पैसे लगे ना, वो डाटा के पैसे भी गवर्नमेंट को रिटर्न करने चाहिए बच्चों को। उस एक घंटे में जितना भी उनका डाटा यूज हुआ उसके तो पैसे गवर्नमेंट को वापस करने चाहिए, क्योंकि एक उम्मीद थी बच्चों को कि आज आप उनका आंसर दे के जाएंगे उन सब क्वेश्चंस का। और आपने कुछ ट्वीट तो चूज किए, शायद वो पहले से ही कर रखे थे आपने, लेकिन जो बच्चे नीचे कमेंट कर रहे थे कम से कम उनका ही आंसर दे देते। आप नहीं कर रहे पोस्टपोन, कोई बात नहीं, मत करो, लेकिन एग्जैक्ट डेट तो बता दीजिए। एंड टाइम पे आप बोलेंगे कि एग्जाम तो टाइम पे होने वाले हैं, कोरोना का कोई असर नहीं है, कोरोना कम हो गया है, अब तो एग्जाम आप मार्च में दोगे। एक एग्जैक्ट गाइड कीजिए बच्चों के, जैसे बच्चों को करते हो घर के बच्चों को, वैसे ही हम सारे बच्चे भी हैं भाई, इन बच्चों को भी अच्छे से गाइड कीजिए। फ्यूचर जब हम डिसाइड करते हैं किसी बच्चे का तो काफ़ी पहले से कर लेते हैं ना हम घर के बच्चे का। जब बच्चा करते हुए सोचता है कि नाइन्थ से टेंथ से कि मुझे ये बनना है, तो हमारे तो दो महीने बाद पेपर है, कब होंगे हमें भी तो गाइड कर दो सर, ऐसे ना करो। लेकिन हमें कोई जवाब नहीं मिला। हाँ, इतना जरूर बता गए कि हमने कंपार्टमेंट का पेपर कराया, हमने ट्वेल्थ के पेपर कराए, कोरोना काल के लाखों बच्चों ने पेपर दिए, बहुत सक्सेसफुल हुआ। हाँ, एक और बात बोली थी उन्होंने कि एग्जाम हमने कराए, नीट के कराए, सीबीएसई के कराए कोरोना काल में, किसी को कोरोना नहीं हुआ, बच्चे को कोई बीमार नहीं हुआ। लेकिन हाँ, घर में रहते हुए बच्चे बीमार हो रहे हैं। मतलब कि अब हम एग्जाम सेंटर में बैठ जाए क्या जाके, अगर घर में बीमार हो रहे हैं तो। मतलब क्या कहना क्या चाहते थे मुझे सच्ची में समझ नहीं आया, ठीक है। लेकिन इतना जरूर समझ में आया कि अगर आपका ये एटमॉस्फेयर बिल्कुल सही हो गया, कोरोना का हिसाब से इसी तरीके से चलेगा जैसे अभी नॉर्मल चल रहा है, ख़त्म तो नहीं हुआ, तो हो सकता है आपके एग्ज़ाम ये लास्ट में दिसंबर लास्ट में बोल दिया जाए कि आपके एग्ज़ाम बिल्कुल ऑन टाइम होंगे। ऐसा पॉसिबल है, क्योंकि एग्जैक्ट डेट अगर पोस्टपोन करने होते तो एक बोल दिया जाता कि शायद एक महीने बाद हम लेके चल रहे हैं कि एक महीने बाद होंगे, उससे भी ज़्यादा हम कर देंगे अगर कुछ होगा तो। कुछ क्लैरिटी नहीं आई, इसका मतलब मे भी आप मान के चलो कि टाइम पे भी हो सकते हैं। तो इसलिए अपनी पढ़ाई जरूर अच्छे से कर लो। इसके बाद आती है कि आपका सिलेबस रिड्यूस होगा कि नहीं होगा सीबीएसई का। और उस पर भी बड़े अच्छा जवाब दिया आपने। अब हमें कोई भी क्लैरिटी नहीं है, ये है कि ऑन टाइम होंगे या पोस्टपोन किए जाएंगे, तो इसलिए हमें अपनी प्रिपरेशन को पूरा करके चलना है कि अगर दिसंबर में लास्ट में हमें ये पता लगे कि हमारे एग्ज़ाम बिल्कुल ऑन टाइम होने वाले हैं तो हमारी प्रिपरेशन पूरी होनी चाहिए। और इसके लिए मैं बार बार कह रहा हूँ, हम आपकी पूरी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। मैं यहाँ पे जैसे कि मैंने क्रैश कोर्स भी लॉन्च कर रखा है, चाहे टेंथ के हो चाहे ट्वेल्थ के हो, जिसके ऊपर मैं मैथ्स के बहुत सारे चैप्टर्स करा रहा हूँ। टेंथ, इलेवंथ, ट्वेल्थ सब क्लासेस की लाइव क्लासेस चल रही है, वीडियोस अपलोड हो रही है। आप चैनल पे है तो आप वो क्लासेस अटेंड कर सकते हो। साथ के साथ अनअकैडमी पे भी मेरी बिल्कुल फ्री लाइव क्लासेस चल रही है, आपको कोई भी पेमेंट नहीं करनी होती स्पेशल लाइव क्लासेस के अंदर। जैसे आप कॉलम देख रहे हैं स्पेशल क्लासेस का, इसके अंदर आपको कोई भी पेमेंट नहीं देनी होती। सिर्फ आपको अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करना है, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, वहां जाइए, आप मुझे फॉलो कीजिए। स्पेशल क्लासेस आप यहाँ पे देख रहे हैं, बहुत सारी स्पेशल क्लासेस होती है जिसपे आप मुझे से लाइव पढ़ सकते हैं, मेरे से लाइव डाउट पूछ सकते हैं। और उसके लिए बता दूं कि आपको एक इनविटेशन कोड की ज़रूरत होती है। इनवाइट कोड आप देखेंगे तो साई अकेडमी अगर आप यूज़ करेंगे तो आप कोई भी टेस्ट और कोई भी क्लास फ्री में अटेंड कर सकते हैं किसी भी टीचर की। कोड फिर से नोट कर लीजिए, साई अकेडमी। और उससे ज़्यादा चाहिए कि आपको और ज़्यादा बेटर करना है और अच्छे नंबर चाहिए और डाउट क्लियर करने हैं तो आप प्लस प्लेटफॉर्म पे भी ज्वाइन कर सकते हैं और ये कोड यूज़ करके आपको उस पर भी डिस्काउंट मिल जाता है। ठीक है, तो आप प्लस पे और आइकॉनिक पे भी अनअकैडमी को ज्वाइन करते हैं। इसके रिगार्डिंग कोई भी बात करनी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या ईमेल आईडी पे भी पूछ सकते हैं। हाँ, और एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था, क्या सीबीएसई अभी भी सिलेबस को रिड्यूस करेगा? क्योंकि पढ़ाई तो हुई नहीं, स्कूल तो खुले नहीं, तो बच्चे क्या करें, क्या पूरे उसी सत्तर परसेंट पे होगा? तो जवाब क्या था कि कुछ बच्चों ने मुझे कमेंट करके बताया कि आपका ये सिलेबस कम नहीं करना चाहिए, तो जो तीस परसेंट भी हुआ है आपको पूरा सिलेबस देना चाहिए था। वेरी गुड, मतलब। और साथ में ये भी बता दें कि जैसे ही माहौल ठीक होगा हम सिलेबस को दोबारा से बढ़ा देंगे। शुक्र है ये नहीं बोल दिए कि अभी ठीक हो गया तो हम इस बारी पेपरों में भी दे देंगे, तो अगर ठीक हो गया तो नेक्स्ट ईयर पूरा होगा, ये तो चलो सबको पता है। लेकिन अभी क्या होगा, एक बारी अगर आपने नहीं करना कम, अब और नहीं करना कम, तो एक बार क्लियर बता दो और कम नहीं होगा, तीस परसेंट रिड्यूस कर दिया, बहुत है। आपका होमवर्क ही पूरा नहीं था आज की मीटिंग के लिए, तो आपको करनी ही नहीं चाहिए थी। क्यों लाखों बच्चों को इंतजार कराया, लाखों पेरेंट्स को इंतजार कराया। आज शायद कुछ सुनने को मिलेगा और सारी चीजें हमारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। लेकिन आपने सर सच्ची में आज दिल तोड़ दिया।
इतना तो पहला प्यार में दिल नहीं टूटता जितना आज आपने तोड़ा है। तो इसका मतलब इस बात में भी एक क्लैरिटी है कि इससे कम सिलेबस नहीं होगा, जितना कम हो चुका है हो चुका है। पेपर पोस्टपोन होंगे नहीं होंगे वो क्लैरिटी नहीं है, लेकिन इस बात की क्लैरिटी है कि आपका सिलेबस कम नहीं होने वाला है। तो आपको इसी सिलेबस में और ये मान के चलना चाहिए कि आपके पेपर ऑन टाइम होने वाले, मैं तो यही बोलूँगा, ठीक है। पोस्टपोन होने चाहिए वो फैक्ट है, बात है, लेकिन आप मान के ये चलिए कि ऑन टाइम भी हो सकते हैं। अपने आप को मेंटली प्रिपेयर करके रखिए, क्योंकि कोई आंसर नहीं मिल रहा है हमें। सीबीएसई का कोई ऑफिसर आके कुछ बोल जाता है लेकिन ऑफिशियली कोई नहीं बोलता, तो मे बी कुछ भी हो सकता है। उन्होंने जो बोलना था वो तो बोल के नहीं गए, ठीक है। कौन कौन सी कहानियाँ, कौन कौन, हाँ एक बात और बोल गए कि आपको अपने पेरेंट्स का हाथ बटाना चाहिए, ठीक है, किचन में हेल्प करनी चाहिए, मतलब आज से आप हेल्प करनी चाहिए पेरेंट्स की, बिल्कुल अच्छी बात। लेकिन सर जो हमने पूछा उसका भी तो आप जवाब दे दो, आपको भी तो उसका जवाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? हम तो कर देंगे पेरेंट्स की हेल्प। चलो क्या कर सकते हैं। तो निष्कर्ष यही था कि भैया हमें कुछ भी क्लियरिटी नहीं मिली है, ना जेई के एग्ज़ाम की, ना सीबीएसई एग्ज़ाम डेट की, ना सीबीएसई सिलेबस की, ना प्रैक्टिकल की, ना स्कूल ओपन की, किसी चीज़ की कोई क्लियरिटी नहीं है। तो अपना चिल करो, पढ़ाई करो, मेंटली प्रेशर ना लो और अपने पेपर की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। अनअकैडमी मुझे फॉलो कर लेना और यहाँ की सारी लाइव क्लासेस भी अटेंड करना स्टार्ट कर दे। चलो, विश you all the.